तो हेलो गाइज वेलकम तो माय यूट्यूब चैनल अल्फा बीटा और गामा जहां आपको मैथ साइंस एंड शोशल साइंस से रिलेटेड सभी चैप्टर्स के एक्स्प्रेनेशन एंड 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 सोलूशन्स मिलेंगे तो गाइज हमने पिछले पावर शेलिंग की दो वीडियो में हमने बात की थी इथनी कॉंपोजिशन ओफ श्रिलंका एंड बेल्जियम आज हम डिसकस करने वाले हैं कि जो इथनी कॉंपोजिशन ओफ श्रिलंका थी उससे श्रिलंका में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हुई थी और उसके श्रिलंका पर क्या-क्या इंपक्ट पारे थे शोशली फिजिकली एंड इग्नॉमिकली जो प्रॉब्लम्स हुई थी श्रिलंका में वह क्या थी इन 1956 एंट वस पास्ट टू रिकोगनाईज सिन्हेला एस दा ओनली ओफिशल लैंग्वेज दस डिस्रिगार्डिं मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था 1956 में एक आक्ट पास हुआ था जिसमें सिन्हेला लैंग्वेज को श्रिलंका की ओफिशल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया गया था डिसरिगार्डिंग तमिल्स ना की तमिल लैंग्वेज को सिन्हेला जो कमुटि थी उसको जौब्स में स्प्रेफरेंश में फरस्ट प्रफरेंश दी जाने लगी डिस्स गवरेमेंट जो थी वो बुधि रեजिन को प्रमोर्ट कर देती अब बुधि व्रवेजिन भा यह मárias पिछली वीडियो में बताया था तो कमेंट शेक्शन में को new इंबोने करके जरूर्ण बतÁिए अब इन्प्रोब्ल lawsuitर वगनों के वाननों थे और उनके जो इंत्रेस्ट थे उनकी नीजस्त थे उनको इकनोर्ड किया गया ऑब इन प्रॉब्लम से ृश्रिलंका में क्या इंपैक्ट पड़ा? ती Γॉइलऑ से and do many strikes marches and violence तमिल्स जो थे वो काफी क्रांती की भावना उनमें जागरूत हो गई वो लोग strikes करने लगे marches करने लगे वोईलेंस करने लगे किसके खिलाफ सिन्हेला कम्यूनिटी के खिलाफ इन से क्या हुआ social and economic loss हुआ श्रिलंका में श्रिलंका में बहुत ज़्यादा social loss हुआ वहाँ पर समाजिक दूर्या बन गई आर्थिक नुक्सान हुआ वहाँ पर दंगे हुए इन सब से एक इट लेट्स तो civil war यह जो था यह civil war बन गया civil war एक war नहीं होता यह एक वह situation होती है जब एक ही देश के अंदर दो ग्रूप्स या फिर कोई एक ग्रूप दूसरे ग्रूप के खिलाफ लड़ाई करता है यह दंगे फसाद करता है मार्चिस करता है तो वह जो situation होती है वह कहलाती है civil war यह था मेरे अकोर्डिंग पावर शेरिंग का थर्ड पार जिसमें हमने शिरलंका में क्या-क्या प्रॉब्लम्स होई उसके क्या-क्या इंपक्ट पड़े वह डिसकस किया अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए